नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं आज ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कि सात जजों की बेंच ने जो जजमेंट दिया है, मुझे लगता है कि पिछले लंबे समय से ऐसा जजमेंट नहीं आया है जिसकी देश को आवश्यकता थी। खास तौर से खास बात यह है कि सात जजों की बेंच में छः जजमेंट लिखे गए हैं और छः जजमेंटों में दो बड़े जजमेंट और एक माइनॉरिटी का जजमेंट है, यानी कि तीन बड़े जजमेंट लिखे गए हैं। बड़े जजमेंट की अगर मैं बात करूँ तो honourable chief justice honourable justice Manoj Mishra के साथ उन्होंने 140 पेज का जजमेंट लिखा है। दूसरा जो सबसे बड़ा जजमेंट लिखा है, सेपरेट जजमेंट है ऑनरेबल जस्टिस गवई का। ऑनरेबल जस्टिस गवई के लिए ऐसा कहना ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी सामाजिक दृष्टि से मैं कहता हूँ वो एक वर्ग से आते हैं, मतलब वो उसी कास्ट से आते हैं, उसी शेड्यूल कास्ट से आते हैं जो जिनके ऊपर ये जजमेंट लिखा गया है। और honourable justice B R Gavai के जजमेंट में कहीं से भी नहीं लगा कि वो किसी दलित समुदाय से आते होंगे। मतलब दलित समुदाय से आते होंगे मतलब कि जनरली बहुत बड़े पोस्टों पर जाने के बाद भी लोग अपनी कास्ट से बाहर नहीं निकल पाते, एक मानसिकता से बाहर नहीं निकल पाते। ऑनरेबल जस्टिस गवई ने जो जजमेंट लिखा है उस जजमेंट से ये मालूम पड़ता है कि वो राष्ट्रवादी हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के बाद मैं बड़ी जिम्मेदारी से ये बात कहना चाहता हूं कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर को जब मैंने पढ़ा उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली डिबेट में, उनके बाद अगर किसी उस कास्ट से या उस समुदाय से किसी व्यक्ति को मैंने समझा और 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 उनके विषय में मैं कमेंट कर रहा हूं तो वो honourable justice B R Gavai है। मैं हालांकि लंबे समय से उनके जजमेंट पढ़ते आ रहा हूं, लेकिन आज का जजमेंट ये बता रहा था कि वो कास्ट से बाहर निकलकर राष्ट्र के लिए जजमेंट लिख रहे हैं। राष्ट्र उनके मन में प्रथम है और वाकई में schedule caste, schedule tribe community का उत्थान हो, वाकई में उत्थान हो, पॉलिटिक्स नहीं, पॉलिटिक्स से परे, समुदायवाद से परे, यानी और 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 जातिवाद से परे एक जजमेंट जो बहुत लंबे समय के बाद आया, जिसमें उन्होंने सारी चीज़ें खोल कर रखी हैं। एक एक चीज़ जो भारत का समृद्ध समुदाय कहता था, समृद्ध समुदाय मतलब है बुद्धिजीवी कहता था, वो सारी बातें उसमें उन्होंने लिखी हैं। आपको याद होगा ऑनरेबल उस एक एक समय पर पिछली बार जब बिहार का चुनाव हो रहा था तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पूजनीय सरसंघ चालक मोहन जी भागवत ने एक बयान दे दिया था और जिन्होंने कहा था कि ये जो रिजर्वेशन पॉलिसी है इसको रिव्यू होना चाहिए, इसको रिव्यू करना चाहिए। उसको लेकर बिहार में वो हंगामा हुआ था, पूरे देश में हंगामा हुआ था। भारतीय जनता पार्टी चुनाव बिहार में पीछे रह गई थी।
लेकिन आज ऑनरेबल जस्टिस पंकज मित्तल ने सेपरेट जजमेंट लिखते समय वही सारी बातें लिख दी। उन्होंने कहा कि ये जो ये जो रिजर्वेशन का आफ्टर ऑल व्यू है, चक्रव्यूह है भारत में, और ये जो रिजर्वेशन की पॉलिसी है इसको आफ्टर ऑल रिव्यू करने की आवश्यकता है, जड़ से नए सिरे से इसको रिव्यू करने की आवश्यकता है, क्योंकि अब ये पॉलिसी में बहुत सारे जजमेंट आ चुके हैं, बहुत सारे कमेंट आ चुके हैं, बहुत सारा पानी बह चुका है, मतलब बहुत सारा समय बीत चुका है और सोसाइटी अब बहुत आगे निकल चुकी है। ऐसी परिस्थिति में इस पॉलिसी को रिव्यू करने की आवश्यकता है। हालांकि उन्होंने साथ में ये कहा कि जब तक रिव्यू नहीं होता, मतलब जब तक इसको दोबारा इसको रिसाइकिल करके नई पॉलिसी नहीं बनाई जाती, तब तक ये पॉलिसी एग्जिस्टिंग जारी रहनी चाहिए और ये तब तक जारी रहनी चाहिए जब तक कि नई पॉलिसी आ नहीं जाती। लेकिन नई पॉलिसी के लिए उन्होंने रीइटरेट किया है कि नई पॉलिसी आनी चाहिए। ऑनरेबल जस्टिस बेला त्रिवेदी ने डिसेंडिंग जजमेंट लिखा है। छह जजमेंटों में सात जजों की बेंच में छह जजमेंट लिखेंगे। जैसे मैंने पहले कहा, honourable justice D Y Chandrachud, honourable justice Manoj Mishra, इन्होंने संयुक्त जजमेंट लिखा, बाकी पांच ने सेपरेट जजमेंट लिखे हैं। ऑनरेबल जस्टिस बेला त्रिवेदी का जजमेंट एकदम अपोजिट है। उन्होंने आ, पुराने वाले जजमेंट को, जिस जजमेंट को यहाँ पलटा गया है छः एक से, उस जजमेंट को सही बताया था और उन्होंने कहा था कि उसमें बहुत टाइम, बहुत एफर्ट लग चुका है, बहुत सारे पुरानी पॉलिसीज़ को उसमें शामिल किया जा चुका है। इंदिरा साहनी से लेकर बाद तक की सारे जजमेंट उसमें शामिल हो चुके थे, उन पर बहुत गहराई से रिव्यू किया गया है, इसलिए उस जजमेंट को पलटने की आवश्यकता नहीं है जिसमें यह कहा गया था कि रिजर्वेशन के मामले में सब कैटेगरी वैलिड नहीं है, वो परमिसिबल नहीं है। देखिए, अब बात यह आती है कि ऑनरेबल जस्टिस विक्रम नाथ ने भी इंडोर्स किया है ऑनरेबल जस्टिस गवई को और ऑनरेबल चीफ जस्टिस को। इसके अतिरिक्त ऑनरेबल जस्टिस सतीश शर्मा ने भी इंडोर्स किया है दोनों को, और ऑनरेबल जस्टिस पंकज मित्तल ने भी इंडोर्स किया है ऑनरेबल जस्टिस गवई को। ऑनरेबल जस्टिस गवई के जजमेंट को दो दो लोगों के जजमेंट को छोड़कर सभी ने इंडोर्स किया है और कहा है कि हमको जो अपॉर्चुनिटी मिली है ऑनरेबल जस्टिस गवई के जजमेंट को पढ़ने की, अगर मैं ये कहूं कि सात में से एक जज ने तो ये जजमेंट लिखा ही है, बाकी चार ने, बाकी तीन ने honourable justice B R Gavai को इंडोर्स करते हुए जजमेंट लिखा है और कहा है कि हमें अपॉर्चुनिटी मिली है और हम उनकी बात से सौ प्रतिशत सहमत हैं। आप सोचिए कि ज़्यादातर सुप्रीम कोर्ट के इस बेंच के जजेस ऑनरेबल जस्टिस गवई के जजमेंट से लगभग सहमत दिखाई पड़े। अब बात आती है ऑनरेबल जस्टिस बी आर गवई ने इसमें किया क्या है, लिखा क्या है, वो कौन सी बात है जो लोगों को भा गई, जो जजेस को भा गई और जो देश के लिए दिशा दिखा रही है।
पहले मैं बता दूं, ऑनरेबल जस्टिस पंकज मित्तल ने यह कहा कि जिसको एक बार रिजर्वेशन का लाभ मिल जाए उस परिवार में उसकी अगली पीढ़ियों को रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलना चाहिए। रिजर्वेशन का लाभ केवल एक व्यक्ति को मिलना चाहिए। अगर उसका परिवार आगे बढ़ गया है तो रिजर्वेशन का लाभ अगली पीढ़ियों को नहीं मिलना चाहिए। क्रीमी लेयर का एक्सटेंड ये होना चाहिए। एक तो बात यह है कि ओबीसी में क्रीमी लेयर का मामला चलता है, एससी एसटी में क्रीमी लेयर नहीं चलता था। तो क्रीमी लेयर इंट्रोड्यूस करने के लिए ऑनरेबल जस्टिस बी आर गवई ने कहा है, और पंकज मित्तल साहब ने तो ये कह दिया कि रिजर्वेशन एक व्यक्ति को अगर मिल गया है उसके बच्चे, ये स्कूल का नाम भी लिखा है उन्होंने, उन्होंने दो तीन कॉलेजेस स्कूल के नाम लिखे गए हैं जिसमें कहा गया है कि कोई सेंट स्टीफन में पढ़ता है, कोई सेंट उसमें पढ़ता है, कोई सेंट इसमें पढ़ता है, उनके बच्चे और गांव में रहने वाले व्यक्ति के बच्चे, इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क आ जाता है। और चूंकि इन दोनों में बहुत बड़ा फर्क आ जाता है, इसलिए इनके बच्चे जो स्कूल, जो अंग्रेजी स्कूलों में पढ़ रहे हैं, जो, जो शहरों में पढ़ रहे हैं, जो इक्वल समाज के साथ जिनका स्टेटस मेंटेन हो गया है, इनके बच्चे और जो पीछे पढ़ रहे, जो, जो इस गांव में पढ़ रहे हैं, रूरल एरिया में पढ़ रहे हैं, रूरल बेल्ट में पढ़ रहे हैं, उनके बच्चों में कंपैरिजन कभी किया ही नहीं जा सकता। और उनमें चूंकि ये कभी किया ही नहीं जा सकता, इसलिए उनके बीच में कंपैरिजन नहीं किया जा सकता। और पीढ़ी दर पीढ़ी, ये एक पीढ़ी जो रिजर्वेशन का लाभ लेती ले लेती है, पीढ़ी दर पीढ़ी रिजर्वेशन का लाभ लेती रहती है। इसलिए रिजर्वेशन का जो उद्देश्य है वो कभी पूर्ण नहीं हो सकता। इसलिए उन्होंने कहा कि एक व्यक्ति को रिजर्वेशन अगर मिल जाता है तो उसके आगे की पीढ़ियों के लिए सदैव के लिए रिजर्वेशन के लिए डिबार कर देना चाहिए। दूसरी बात, और ये बात मैं लगातार पिछले पंद्रह साल से, आज का जो जजमेंट है मुझे लगता है कि मैं पिछले पंद्रह साल से कम से कम बीस से तीस लेक्चर इस पर दे चुका हूंगा और यूट्यूब पर भी बहुत सारे पड़े हुए हैं जिसमें मैंने लगातार कहा है कि रिजर्वेशन का लाभ एक पीढ़ी को मिलने के बाद अगली पीढ़ियों को नहीं मिलना चाहिए। आज वो सारी चीजें जो मैंने बोली हैं वो सारी जजमेंटों में लिखी हुई हैं। उन्होंने कहा कि इसके अतिरिक्त जिसका सामाजिक स्टेटस मेंटेन हो गया हो, समाज दलित है, समाज एसटी है, एससी एसटी समाज से भी निकलकर जिसका स्टेटस मेंटेन हो गया हो, उसको रिजर्वेशन का लाभ नहीं देना चाहिए। रिजर्वेशन जिसको मिल गया है उसकी बात छोड़ दीजिए, और फिर जिसका स्टेटस मेंटेन हो गया हो, जो जनरल कैटेगरी में आ चुका हो, जो मेन स्ट्रीम में आ चुका हो, जो कमा खा रहा हो, जिसके बढ़िया परवरिश, बढ़िया हिसाब हो, जो अच्छे स्कूलों में पढ़ा हो, जो शहरों में रहा हो, जिसके पास संसाधन हो, उसको रिजर्वेशन का लाभ नहीं मिलना चाहिए, वो जनरल कैटेगरी में आ जाने चाहिए, बिल्कुल वो सामान्य परिस्थिति में। तब हम नीचे के पायदान के तबके को उठाकर ऊपर ला सकते हैं। ऑनरेबल जस्टिस बी आर गवई की तारीफ मैं इसलिए करता हूं क्योंकि ये सारे जजमेंट उनके ही बेस्ड हैं। सबने लिखा है कि honourable justice brother honourable justice B R Gavai के इस बात से मैं सहमत हूं।
उन्होंने पहली बात तो ये कहा कि भाई रिजर्वेशन जब आप दलितों की बात करते हैं, जब आप शेड्यूल कास्ट की बात करते हैं, तो शेड्यूल कास्ट में कोई एक जाति नहीं है, शेड्यूल कास्ट में भी छोटी बड़ी जातियां हैं, शेड्यूल कास्ट में भी ऊंची नीची जातियां हैं। अब वो हैं रिजर्वेशन के पर्पज से एक शेड्यूल कास्ट, लेकिन जब हम बात करते हैं कि वो उनमें भी अंदर अंदर की जातियां हैं, तो फिर कोई जाति ऐसी है जो एकदम मार्जिनलाइज है, कोई जाति ऐसी है जिसको अभी तक कोई अपॉर्चुनिटी ही नहीं मिली, कोई जाति ऐसी है जिसकी हालत बहुत खराब है, और कुछ जातियां उनमें भी अच्छी हैं जो कंपेरेटिवली शेड्यूल कास्ट में सबसे ऊपर है। यानी कि अगर शेड्यूल कास्ट कैटेगरी में 10, 20, 50, 100, 100 जातियां हैं तो वो 100 जातियों को अलग से अलग अलग रिव्यू होना चाहिए, न कि उनको एक साथ, क्योंकि शेड्यूल कास्ट में भी जन उचड़े पिछड़े और मजले हो सकते हैं, उसमें भी अगड़े पिछड़े हो सकते हैं, उसमें भी बड़े छोटे हो सकते हैं। जब शेड्यूल कास्ट एक कैटेगरी देश में नहीं है, एक जाति नहीं है, कई जातियां शेड्यूल कास्ट में आती हैं, तो उन सब का अलग अलग रिव्यू होना चाहिए। उन सब की कैटेगरी बना सकती है राज्य सरकार, तय करे, सरकारें तय करें कि उनको उसमें कैटेगरी बनानी है या बनाने योग्य है या बनाई जा सकती है या बनाना चाहिए उनके उत्थान के लिए। तो रिजर्वेशन अगर देश को उत्थान के लिए दिया गया था, किसी पर्टिकुलर जातियों के उत्थान के लिए दिया गया था, इक्वलिटी के लिए दिया गया था, मेन स्ट्रीम में लाने के लिए दिया गया था, तो फिर कोई जाति पीछे क्यों रह जाए? इसलिए सब classification is permissible. Honourable justice Bela Trivedi को छोड़कर बाकी छह जजों ने एक सुर में कहा है कि चूंकि शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब में कई प्रकार की जातियां हैं और उन जातियों में कई जातियां ऐसी हैं जिनके साथ अभी तक कोई इंसाफ नहीं हुआ है, उनको अभी तक कोई लाभ नहीं मिला है, उनको अपॉर्चुनिटी भी नहीं मिली है, वो समाज अभी भी पिछड़े पायदान पर रखा हुआ है, उसको मालूम भी नहीं है कि कैसे आना है। ऐसे क्लासिफिकेशन राज राज्य एक रैशनल डेटा निकालकर, ऑनरेबल चीफ जस्टिस के जजमेंट में भी ये उन्होंने लिखा है, एक रेशनल डेटा निकालना चाहिए, रेशनल डेटा के आधार पर रिजर्वेशन देना चाहिए। ऐसी रिजर्वेशन को सब कैटेगराइज नहीं करना है, लेकिन एक रेशनल डेटा निकालना चाहिए, उसका एक क्लासिफिकेशन होना चाहिए, उसका एक फॉर्मुलेशन होना चाहिए। इन सब के बाद ही रिजर्वेशन का लाभ ले देने के लिए पॉलिसी बननी चाहिए। ऑनरेबल जस्टिस गवई ने, मतलब विषय ये था कि सब कैटेगरी हो सकती है या नहीं हो सकती है, लेकिन ऑनरेबल जस्टिस गवई ने दूसरा पेज खोल दिया और वो दूसरा पेज जो उन्होंने खोला वो बहुत खतरनाक है। उन्होंने कहा कि रिजर्वेशन क्या मेन स्ट्रीम में कभी लाना ही नहीं है, क्या सबको इक्वल स्टेटस पर नहीं लाना है? इसलिए रिव्यू ये होना चाहिए कि जिन लोगों को लाभ मिल रहा है शेड्यूल कास्ट में भी जो ऊपर की लेयर में आ चुके हैं, शेड्यूल कास्ट में भी जो समृद्ध हो चुके हैं, शेड्यूल कास्ट में जो इकोनॉमिकली एजुकेशनली बैकवर्ड नहीं है, शेड्यूल कास्ट में जो लोग लाभ ले चुके हैं, मेन स्ट्रीम में आ चुके हैं, उनको डी बार करना चाहिए। एस सी एस टी की पॉलिसी में क्रीमी लेयर का फॉर्मूला बड़ी रैशनैलिटी के साथ विकसित करना चाहिए। मतलब उनकी सब कैटेगरी तो करनी करनी है, लेकिन शेड्यूल कास्ट सदैव शेड्यूल कास्ट रहेगा। डॉक्टर अंबेडकर यही कहते थे और डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था, आज डॉक्टर बी आर गवई के जजमेंट में डॉक्टर अंबेडकर झलक रहे थे, बिल्कुल साफ दिख रहे थे कि डॉक्टर अंबेडकर जिनको भूल चुके हैं लोग, जिनको जिनको किसी दूसरे रास्ते पर निकाल दिया गया है, डॉक्टर अंबेडकर को एक पार्टिकुलर जाति का व्यक्ति बता दिया गया है, डॉक्टर अंबेडकर को एक जाति विशेष बता दिया है, उनको शेड्यूल कास्ट बता दिया है, वो डॉक्टर अंबेडकर से भी दो कदम आगे honourable justice B R Gavai निकले। डॉक्टर अंबेडकर ने जब आर्टिकल 16(4 के रिजर्वेशन की बात की गई थी, मैं आपको बता दूं आर्टिकल 16(4 ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में रिजर्वेशन नहीं था। आर्टिकल 15(3 तो था, आर्टिकल 16(3 था, लेकिन आर्टिकल 16(4 ओरिजिनल ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था। उसका कारण था जब लोगों ने प्रपोज किया तो डॉक्टर अंबेडकर ने उसको डिनाई कर दिया। उन्होंने कहा किसी जाति विशेष को हम कोई आरक्षण नहीं देने वाले, हम पॉलिटिकल रिजर्वेशन दे रहे हैं ताकि पॉलिटिक्स ऐसी चले कि सबको मिनिस्ट्री में ला सके। हम एजुकेशन में रिजर्वेशन दे रहे हैं, अपॉर्चुनिटी में रिजर्वेशन दे रहे हैं ताकि लोग समृद्ध हो सकें, मानसिक रूप से समृद्ध हो सकें, शारीरिक रूप से समृद्ध हो सकें, एजुकेशनली समृद्ध हो सकें, इकोनॉमिकली समृद्ध हो सकें, उनको अपॉर्चुनिटी मिले, अच्छे स्कूलों में पढ़ें, उनके बीच में डिस्क्रिमिनेशन खत्म हो, ताल तालाब मंदिर के भेद खत्म हो, ये सब उन्होंने कहा। लेकिन 16(4 उन्होंने डिनाई किया था। उन्होंने कहा कि 16(4 में अगर हमने जातियां लिख दी तो भारत से जातिवाद कभी खत्म नहीं होगा और भारत भारत जो है जातिपात की वजह से सबसे बड़ी समस्या में है, इसलिए मैं मैं एम्प्लॉयमेंट में रिजर्वेशन का विरोध करता हूं। लेकिन नेहरू जी ने पहले संविधान संशोधन के द्वारा 1951 में जातिगत रिजर्वेशन 16(4 जोड़ दिया था। यह पहला संविधान संशोधन था। लेकिन उस समय डॉक्टर अंबेडकर अब पार्लियामेंट में नहीं थे। डॉक्टर अंबेडकर जब तक पार्लियामेंट में रहे तब तक वो रिजर्वेशन नहीं आ पाया, क्योंकि डॉक्टर अंबेडकर ऊपर से सोचते थे। इसीलिए डॉक्टर अंबेडकर ने आर्टिकल 335 भी इंक्लूड किया था कि रिजर्वेशन से अगर इफिशियंसी कमजोर होती है राष्ट्र की, राष्ट्र की स्पीड कमजोर होती है, राष्ट्र का वैभव कमजोर होता है, राष्ट्र कमजोर होता है, तो ऐसे रिजर्वेशन की लिमिट होनी चाहिए। रिजर्वेशन की लिमिट केवल उतनी होनी चाहिए जितनी की राष्ट्र झेल सकता है। आप सोचिए, उसी के आधार पर इंदिरा साहनी का जजमेंट आया था जो डॉक्टर अंबेडकर ने आर्टिकल 335 उस समय कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया था। कि इसीलिए इंक्लूड किया होगा कि ऐसा ना हो कि लोग रिजर्वेशन के चक्कर में देश ही बर्बाद कर दें।
तो डॉक्टर अंबेडकर के आर्टिकल 335 का हवाला देते हुए इंदिरा साहनी ने फटा पचास परसेंट की लिमिट लगा दी थी। ये 50 परसेंट से ऊपर रिजर्वेशन नहीं हो सकता क्योंकि वो राष्ट्र की इफिशियंसी को कमजोर करेगा। ये बात डॉक्टर, ये बात ऑनरेबल जस्टिस बी आर गवई के जजमेंट में आज दिखाई दे रही थी। ऑनरेबल जस्टिस बी आर गवई का जजमेंट साफ साफ कह रहा था कि इस पूरे के पूरे मामले में शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब की कैटेगरी को खत्म करने के लिए सभी को अपॉर्चुनिटी मिले, सब मेन स्ट्रीम में यह आवश्यक है, और जिनको अपॉर्चुनिटी मिल चुकी हो वो उस कैटेगरी से बाहर होते चले जाएं, वो जनरल कैटेगरी में जाते चले जाएं। ऑनरेबल जस्टिस पंकज मित्तल ने तो यहां तक कह दिया कि भारत जो है वो कास्ट सिस्टम के आधार पर कॉन्स्टिट्यूशन बना ही नहीं है। भारत का, भारत का संविधान कास्ट सिस्टम पर नहीं बना, भारत का संविधान इक्वलिटी पर बना हुआ है, और कास्ट सिस्टम सिर्फ कास्ट की जो कैटेगरी है वो इसलिए है क्योंकि मेन स्ट्रीम में लोग आ सकें। जब मेन स्ट्रीम में आने के बाद भी आप कास्ट खत्म नहीं कर रहे हैं तो इक्वलिटी कहां है? इसलिए मेन स्ट्रीम में आने के बाद सभी जजेस ने एक लाइन में लिखा है, ऑनरेबल जस्टिस बेला त्रिवेदी का जजमेंट को मैंने पूरा पढ़ा नहीं क्योंकि डिसेंडिंग जजमेंट था, बाकी सभी छह जजेस ने एक सुर में एक बात लिखी है कि लोगों को मेन स्ट्रीम में लाना पहला पर्पस होना चाहिए, और अगर वो पर्पस फेल हो रहा है तो रिजर्वेशन का पर्पस भी फेल हो रहा है। जो अभी तक शोषित वंचित रहे हैं उनको उत्थान करके ऊपर लाइए। उनका उत्थान अगर नहीं हो रहा है और जिनका उत्थान हो रहा है वही उत्थान हो रहा है जो जनरल कैटेगरी में आ चुके हैं, तो रिजर्वेशन का पर्पस फेल हो रहा है। आज का ये जजमेंट आप पढ़िए, साढ़े पांच सौ पेजेस का जजमेंट है लगभग, उसमें दो सौ छियासी पेज का honourable justice B R Gavai का जजमेंट है, पूरी बुकलेट बनेगी। एक सौ चालीस पेज का honourable justice D Y Chandrachud का जजमेंट है, छियासी पेज का ऑनरेबल जस्टिस त्रिवेदी का जजमेंट है, और ऑनरेबल जस्टिस पंकज मित्तल का जहां तक मुझे याद है पचपन या छप्पन पेज का जजमेंट है, और बाकी छोटे जजमेंट हैं। इसको पढ़ना चाहिए देश भर को, देश के हर स्टूडेंट को पढ़ना चाहिए। रिजर्वेशन अगर उसको पढ़ना है तो इंदिरा साहनी के बाद अगर कोई बड़ा जजमेंट आया तो ये एस सी एस टी की सब कैटेगरी, उनकी क्रीमी लेयर, उनमें लिमिटेशन, उनका मेन स्ट्रीम में आना और उनका उत्थान, ये मेन उद्देश्य है। मुझे लगता है आप सब उस पर पढ़ेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।